जब मैं पंच प्राण की बात करता हूँ, तो पहला प्राण अब देश बड़े संकल्प ले करके ही चलेगा और वो बड़ा संकल्प है, विक्सित भारत, अब उससे कुछ कम नहीं होना जाएगा आजादी का अमरित महोत्सव, संस्कृती और उपलब्धियों के गौरव शाली इतिहास वो 75 साल की आजादी में प्रगती के जश्न का, जनता को समर्पित, राष्ट्र उल्लास, जोश वो स्वाभिमान का पर्व जो अगस्ट 2023 तक मनाया जाएगा इसका उद्देश सांस्कृतिक और सामाजिक विकास के महत्वपून क्षेप्तरों पर ध्यान केंद्रित करके इस जन आंदोलन को और प्रोट्साहन देना है माननिय प्रधान मंत्री द्वारा घोशित पंच प्रण के अंतरगत विकास के लक्ष को प्राप्त करने के लिए समावेशी विकास पर बल दिया गया है जो सबका साथ, सबका विकास और सबका प्रयास अवधारना पर केंद्रित है जो समनांतर अवसरों को बढ़ावा देता है और जिससे समाज के प्रत्येक वर को लाब होता है ग्रामीन विकास मंत्राले भारत सरकार के नेत्रित्व में समावेशी विकास के तहट सब ग्रामीन भारतियों की हिस्सेदारी के लिए समाज के प्रत्येक वर्ग को उचित अफसर्व लाब देने वाली बुनियादी जरूरतों को अंतिम छोड तक पहुँचाने के लिए नौ अलग-अलग अभ्यान चलाई जा रहे हैं और इनमे स्वास्त एवं परिवार कल्याण मंत्राले, क्रिशी और किसान कल्याण मंत्राले, पशुपालन और डैरी विभाग, वपंचायती राज मंत्राले, सहियोगी मंत्राले हैं अपनी जिम्मेदारी को उत्सा के साथ निभाते हुए वमाननिय प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी के समावेशी विकास ही वास्तविक विश्वास की परिकल्पना से प्रेरित होकर चलाई जा रहे इन नौ अभ्यानों की विशेशताओं को लोगों के साथ साजह करने औ पर मोबाइल आप न केवल प्रत्येक अभ्यान के तहत राप्त उपलब्धियों के बारे में जानकारी देते हैं बलकि भारत के नागरिकों को इन अभ्यानों के बारे में अपने अनुभव और राय साजह करने का अवसर भी प्रदान करते हैं इस वेबसाइट में अभ्यान बटन पर क्लिक करके कोई भी प्रत्येक अभ्यान की प्रगती देख सकता है और कैलिंडर पर जाकर देश में कहीं भी होने वाले कारिक्रमों के बारे में जान सकता है इस वेब साइट में प्रत्य एक अभ्यान से संबंधित फोटो या विडियो देखे जा सकते हैं कोई भी नागरिक मोबाई आप को डाउनलोड कर अपने विचार साजा कर सकता है आईए इस अमरित काल में देश को विकास की ओर ले जाने वाले कुछ समावेशी प्रयासों में खुद को जोणे और माननिय प्रधान मंत्री के सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास में खुद को शामिल करें